Hello guys, once again welcome to my YouTube channel knowledge adda. तो आज के वीडियो में हम लोग Ecology चैप्टर का लेक्चर नंबर टू देखने वाले हैं, जिसका नाम है ecosystem, जिसे हम लोग कहते हैं पारिस्थितिक तंत्र। और ये हमारा लेक्चर नंबर टू होने वाला है। I think आप लोगों ने लेक्चर नंबर वन जरूर देखा होगा। ये है हमारा lion batch. और जो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर नोट्स देते जा रही हूँ उसका आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाना और साथ ही साथ आपको नोट्स भी बनाते जाना है। जी हाँ गाइस, केवल स्क्रीनशॉट लेकर के रखने से काम नहीं चलने वाला है, आपको पूरा इसका नोट्स ही बनाते जा बनाते जाना है। और आज का टॉपिक भी बहुत ही इजी और वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, लास्ट में आप लोगों को नोट्स मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का टॉपिक। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें ये क्वेश्चन किस टाइप से पूछा जाता है एग्जाम में, तो देखो ये क्वेश्चन ना सीधा लॉन्ग टाइप में पूछा जाता है। ecosystem से आप लोग क्या समझते हो, पारिस्थितिक तंत्र को समझाइए और किसी एक पारिस्थितिक तंत्र की व्याख्या कीजिए, ऐसा करके एग्जाम में क्वेश्चन आता है और सीधा पांच से छह नंबर के लिए आता है। तो यहाँ पे मैं उसी के अकॉर्डिंग मैंने क्या किया हुआ है, नोट्स को आप लोगों के लिए रेडी किया हुआ है और बहुत ही ईजी टॉपिक है। अगर आज आप लोग इस वीडियो को समझ जाते हो तो आपको इसको रटने की जरूरत तो कभी नहीं पड़ेगी, बिल्कुल आप लोग इसको देख करके ही आंसर अपना लिख लोगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं सिनॉप्सिस, जिसे हम लोग कहते हैं रूपरेखा। तो जब भी ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है तो सिनॉप्सिस जरूर ऐड करना, तो इसमें क्या है आपके मार्क्स कभी भी एग्जाम में नहीं कटेंगे। तो क्या क्या पढ़ने वाले हैं इस आज के वीडियो में हम लोग। सबसे पहले मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन बताऊंगी कि पारिस्थितिक तंत्र आखिर होता क्या है। सेकंड नंबर में मैं आप लोगों को इसका परिभाषा बताऊंगी, दो तीन साइंटिस्ट के नेम के साथ हम लोग इसका पूरा डेफिनेशन डिस्कस करेंगे। Then उसके बाद हम लोग ecosystem का क्या देखने वाले हैं, कंपोनेंट देखने वाले हैं। ecosystem जो हमारा पारिस्थितिक तंत्र है उसमें कौन कौन सा कंपोनेंट पाया जाता है वो पूरा हम लोग डिस्कस करेंगे। चौथे नंबर में हम लोग इसका प्रकार देखेंगे, जो हमारा ecosystem है वो कितने टाइप्स का होता है वो भी हम लोग देखेंगे। पांचवें नंबर में हम लोग डिफरेंट ecosystem देखेंगे, मतलब विभिन्न पारिस्थितिक तंत्र। कम से कम मैं आप लोगों को चार से पांच पारिस्थितिक तंत्र का पूरा यहाँ पर वर्णन करूंगी विद डायग्राम। लास्ट में हम लोग कंक्लूजन निकालेंगे कि आखिर जो हम लोग ecosystem आज पढ़े हैं उसका निष्कर्ष क्या निकला है, ठीक है, और कितना इसका इंपॉर्टेंस है हमारे लाइफ में। तो ये है गाइस आज का हमारा सिनॉप्सिस। तो चलिए जल्दी से हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या देखने वाले हैं, इंट्रोडक्शन देखने वाले हैं। जो ecosystem वर्ड है, मतलब जो पारिस्थितिक तंत्र है उसके बारे में जो विचारधारा है वो सबसे पहले टेंसले ने टेंसले ने प्रस्तुत किया था सन उन्नीस सौ पैंतीस में। तो इसको आप लोग याद कर लेना, टेंसले ने उन्नीस सौ पैंतीस में पारिस्थितिक तंत्र के बारे में सबसे पहले अपना विचारधारा प्रस्तुत किया था। तो देखो ऐसा ऐसा जो क्वेश्चन है ना, अगर आप किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में जो साइंटिस्ट का नेम है और जो भी सन वगैरह है वो क्या है आ जाते हैं। तो जब भी आप लोग कोई भी टॉपिक याद करते हो तो जो साइंटिस्ट का नाम वगैरह रहता है ना उसको अच्छे से हाईलाइट कर कर लिया कीजिए।
अब चलिए मैं आप लोगों को यहाँ पे एक सिंपल से इंट्रोडक्शन देती हूँ कि आखिर ये इकोसिस्टम, एग्जाम्पल के लिए पेड़ पौधे, जीव जंतु, हम मनुष्य, हम सभी क्या करते हैं, एक दूसरे पर निर्भर रहते हुए निर्भर रहते हैं। डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हम एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं बता रही हूँ, जैसे मान लीजिए हम अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते। कहने का मतलब है कि हमें अपने भोजन के लिए इन पेड़ पौधों पर क्या रहना पड़ता है, निर्भर रहना पड़ता है। चाहे हम लोग फल खाते हो या फिर चाहे किसी भी प्रकार की सब्जी खाते हो, चाहे हम लोग जो भी खाते हैं, वो सब हमें इन प्लांट्स के द्वारा मिलता है। अब आप लोग ये कहोगे कि शेर तो पेड़ पौधे नहीं खाते हैं, तो शेर क्या खाता है, हिरण खाता है। हिरण क्या खाता है, हरे पेड़ पौधे खाते हैं। तो चाहते या ना चाहते हुए भी जो जो शेर है वो भी किस पर डिपेंड है, इन पेड़ पौधों पर डिपेंड है। तो कहने का मतलब है कि हमारे इन्वायरमेंट में जितने भी लिविंग बींग्स हैं वो क्या है, एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं और इसी चीज को पारिस्थितिक तंत्र कहा जाता है, इसी चीज को इकोसिस्टम कहा जाता है। और सबसे पहले ये विचारधारा टेंसले के द्वारा, ये जो विचारधारा है वो टेंसले के द्वारा व्यक्त किया गया था। और टेंसले ने कहा था कि हमारे वातावरण में जितने भी लिविंग बींग्स हैं, जितने भी सजीव हैं, वो एक दूसरे पर आश्रित रहते हैं, एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं और इसी जो पारस्परिक संबंध होता है उसी को हम लोग इकोसिस्टम या फिर पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। अब देखो, जरूरी नहीं है कि हम लोग पेड़ पौधे पर निर्भर हो, ये जो पेड़ पौधे हैं वो हम पर भी डिपेंड होते हैं। वो कैसे? देखिए, जैसे किसी भी जीव की अगर मृत्यु हो जाती है तो उसका जो मृत शरीर होता है वो क्या होता है, इस जमीन में खनिज लवण का निर्माण कर देते हैं। बहुत सारे छोटे छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं, बहुत सारे छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि मृत शरीर का क्या कर देते हैं, अपघटन कर देते हैं। अपघटन करने के बाद वो क्या हो जाते हैं, इस भूमि में, इस मृदा में मिल जाते हैं और उन्हीं खनिज लवण का उपयोग करके ये पौधे क्या करते हैं, अपना ग्रोथ करते हैं। सूर्य की किरणों का उपयोग करके, प्रकाश संश्लेषण का उपयोग करके, ये प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ये पौधे क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं, अपना भोजन ये स्वयं बनाते हैं। तो कहने का मतलब है कि पेड़ हम पर भी डिपेंड है, हम इन पेड़ों पर भी डिपेंड है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो ये जो पूरी प्रकृति है वो क्या है, एक दूसरे के ऊपर निर्भर है और इसी पारस्परिक संबंध को, इसी निर्भरता को हम लोग पारिस्थितिक तंत्र या फिर इकोसिस्टम कहते हैं। समझ में आ गया इस आप लोगों को? अब चलिए, टाइम टू टाइम ना अलग अलग साइंटिस्ट लोगों ने अपना अपना मत प्रस्तुत किया था कि पारिस्थितिक तंत्र आखिर होता क्या है, तो उसी को हम लोग देख लेते हैं। तो देखो यहाँ पे डेफिनेशन दो, खैर जो मैं नोट्स दूंगी उसमें भी मैं पूरा लिखी हुई हूँ। क्लार्क उन्नीस सौ चौवन उन्नीस सौ चौवन में क्लार्क ने अपना एक मत प्रस्तुत किया था जिसके अकॉर्डिंग उन्होंने कहा था कि पारिस्थितिक तंत्र वातावरण तथा समुदाय की क्रियात्मक सक्रियता है। मतलब जो हमारा इन्वायरमेंट है और जो हमारा कम्युनिटी है उसके बीच क्या है, एक क्रियात्मक सक्रियता है। तो ये उन्होंने अपने अपने तरफ से अलग अलग परिभाषा दिया था। और देखो परिभाषा को ना हम लोग बदल नहीं सकते, जो उन्होंने दिया था हमको एज it is लिखना पड़ेगा, है ना। अब देखो मैथेवन उन्नीस सौ चौहत्तर में क्या कहा था उन्होंने, पारिस्थितिक तंत्र समस्त जीवों एवं वातावरण के सभी भागों में तथा उनके बीच पारस्परिक क्रियाओं का कुल योग होता है। तो यहाँ पे हमारा कंक्लूजन ये निकलता है, दोनों साइंटिस्ट के द्वारा हम लोग ये पता लगा, ये हम लोग जानते हैं कि जो हमारा पारिस्थितिक तंत्र होता है वो जो हमारा कम्युनिटी होता है, जो हमारा वातावरण होता है, जितने भी इसमें जीव जंतु है उनके बीच जो पारस्परिक संबंध है उसको दर्शाता है। आया यही समझ? अब चलिए इंट्रोडक्शन और डेफिनेशन तो आप लोगों को क्लियर हो गया। अब हम लोग क्या देखने वाले हैं, हमारे पारिस्थितिक तंत्र के कंपोनेंट के बारे में देखने वाले हैं, जिसको हम लोग कहते हैं कंपोनेंट ऑफ ecosystem. हिंदी में इसको हम लोग घटक भी कहते हैं, पारिस्थितिक तंत्र के घटक। तो देखिए पारिस्थितिक तंत्र के दो टाइप के घटक होते हैं, पहला जैविक और दूसरा अजैविक। तो मैं पहले क्या करती हूँ, आपको जैविक के बारे में बता देती हूँ, मतलब बायोटिक के बारे में बता देती हूँ, जिसको हम लोग कहते हैं जैविक घटक या फिर बायोटिक कंपोनेंट। तो देखो बायोटिक कंपोनेंट में क्या क्या आता है। सबसे पहला आता है आपका एनर्जी। एनर्जी एनर्जी कहाँ से मिलता है? सूर्य की किरणों से मिलता है। अब ये सूर्य की किरणों का उपयोग करके जो पेड़ पौधे हैं वो क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण का प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं। तो ये जो हरे पेड़ पौधे हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोड्यूसर बोलते हैं, या फिर इसको हम लोग कहते हैं उत्पादक। इसको मैं हिंदी में भी लिख देती हूँ ताकि आप लोगों को समझने में थोड़ा सा इजी हो जाए, है ना। तो उत्पादक भी क्या है, हमारे जैविक घटक के अंतर्गत आते हैं। जो जितने भी पेड़ पौधे होते हैं हमारे प्रकृति में, जितने भी पेड़ पौधे हैं, जितने भी छोटे छोटे मोटे घास है, वो सब क्या होते हैं, प्रोड्यूसर होते हैं। प्रोड्यूसर क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो सूर्य की किरणों का उपयोग करके भोजन बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा। तो ये हमारा जो जैविक घटक है उसमें क्या कहलाता है, प्रोड्यूसर कहलाता है। कौन? हरे पेड़ पौधे, ठीक है। अब हम क्या कहलाते हैं, हम कंज्यूमर कहलाते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं उपभोक्ता। ये क्या कहलाता है, उपभोक्ता। उपभोक्ता के अंतर्गत जितने भी शाकाहारी जीव है, जैसे कि खरगोश, गाय, बैल, भैंस, मनुष्य, ये सभी क्या आते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं। मतलब जो हरे पेड़ पत्ती पत्ती पौधों को खाते हैं वो क्या कहलाते हैं, कंज्यूमर कहलाते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं, ठीक है। अब जो कंज्यूमर, अब ये जो कंज्यूमर होता है वो भी कई टाइप के होते हैं, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। क्लियर हुआ आपको? जैसे मान लीजिए यहाँ पे आप लोग कंज्यूमर देख रहे हो, ये क्या है, प्राथमिक है। प्राथमिक मतलब प्राइमरी कंज्यूमर है। प्राइमरी कंज्यूमर क्यों बोल रहे हैं हम लोग? क्योंकि ये क्या खा रहा है, डायरेक्टली प्रोड्यूसर को खा रहा है, मतलब डायरेक्टली उत्पादक, डायरेक्टली ये हरे पेड़ पौधों को, हरे पत्तियों को खा रहा है, इसलिए हम लोग इसको प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। अब ये जो खरगोश है उसको कौन खा रहा है, जो भी चील, बाज, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता। ऐसा तृतीयक उपभोक्ता भी होता है। आगे मैं आप लोगों को अलग अलग एग्जाम्पल दे करके समझाऊंगी। तो समझ में आया आप लोगों को, उत्पादक और उपभोक्ता मतलब प्रोड्यूसर और कंज्यूमर, इतना समझ में आया? तो उत्पादक क्या होते हैं, जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जैसे कि हरे हरे पेड़ पौधे और पत्तियां। उपभोक्ता क्या होता है, जो कि उत्पादक को खाते हैं, जैसे कि हम लोग हैं। और जैसे कि मान लो कोई शेर आ गया, किसी इंसान को खा गया, तो शेर क्या होगा, द्वितीयक उपभोक्ता होगा। मान लो शेर के छोटे छोटे बच्चों को चील बाज खा गया, तो चील बाज क्या हो गया, तृतीयक उपभोक्ता हो गया। मतलब जो एक दूसरे को ऐसे खाते जाते हैं खाते, तो उसको प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक उपभोक्ता हम लोग कहते हैं। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब एक और वर्ड आता है, उसका नाम है अपघटक।
अपघटक क्या होता है? मान लो ये बाज एक्सपायर हो गया, ये बाज मर गया, तो इसका जो मृत शरीर है वो क्या हो जाएगा, हमारे जमीन में आ जाएगा, मतलब हमारे भूमि में आ जाएगा। अब क्या होगा, छोटे छोटे जो सूक्ष्म जीव रहेंगे ना, छोटे छोटे जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया, वायरस, तो वो क्या करेंगे, इस चील या बाज के शरीर को गलाने का काम करेंगे। देखना कई बार क्या होता है, जो भी जानवर होते हैं जब वो एक्सपायर हो जाते हैं तो सड़क पे ऐसे पड़े रहते हैं, भूमि में ऐसे पड़े रहते हैं, जमीन में। देखना एक दो हफ्ते बाद या फिर एक महीने बाद अगर आप लोग जाके देखोगे ना तो वहां पे कुछ भी नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े रहते हैं, छोटे छोटे जो सूक्ष्म जीव होते हैं, वो उनका अपघटन कर लेते हैं, उनके शरीर को पूरा डिकम्पोजर कर लेते हैं उनके शरीर का, तो वो क्या होते हैं, पूरा पूरी तरीके से वो नष्ट हो जाते हैं, तो वो अपघटक कहलाते हैं। ठीक है, तो जैविक घटक के अंतर्गत क्या क्या आता है, उपभोग सॉरी उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। ठीक है, तीन प्रकार का आता है। पहला क्या है, उत्पादक, जिसके अंतर्गत हरे पेड़ पौधे आते हैं, उपभोक्ता जो हरे पेड़ पौधों को खाते हैं, और अपघटक जो भी जीव जंतु है जब एक्सपायर हो जाते हैं तो उनके शरीर जब सड़ने गलने लगते हैं तो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हेल्प करते हैं उसको हम लोग अपघटक कहते हैं। आया समझ में? तो ये हमारा कंपोनेंट है किसका, इकोसिस्टम का जैविक घटक, बायोटिक कंपोनेंट है। ठीक है, अब दूसरा मैं क्या बताई थी कि एबायोटिक कंपोनेंट भी होता है, अजैविक घटक भी होता है। घटक दो प्रकार के होते हैं, जैविक और अजैविक। तो जैविक के बारे में आप लोग समझ लिए। अब देखो अजैविक घटक के बारे में भी देख लो। अजैविक घटक के अंतर्गत क्या आते हैं हमारे वातावरण में जितने भी टाइप के, जैसे कि अजैविक कारक, एबायोटिक फैक्टर, जैसे कि गैस हो गया, हमारे वातावरण में गैस पाया जाता है ना, काफी टाइप के गैस पाए जाते हैं, और एयर हो गया या फिर लाइट हो गया, प्रकाश हो गया, और टेम्परेचर ताप हो गया, वाटर हो गया, तो ये सब क्या कहलाते हैं, अजैविक घटक के अंतर्गत आते हैं, मतलब एबायोटिक कंपोनेंट के अंतर्गत आते हैं। तो कंपोनेंट आप लोगों को क्लियर हुआ। जो इकोसिस्टम का कंपोनेंट होता है वो दो टाइप का होता है, बायोटिक और एबायोटिक, मतलब जैविक और अजैविक। जैविक के अंतर्गत ये पूरा उत्पादक, उपभोक्ता, घटक आते हैं, और अजैविक के अंतर्गत जितने भी हमारे इन्वायरमेंट में टेम्परेचर है, वाटर है, आर्द्रता है, या फिर हवा है, गैस है, ये सारे अजैविक घटक के अंतर्गत आते हैं। इतना आपको क्लियर है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम। जो हमारा पारिस्थितिक तंत्र है वो कितने टाइप्स का होता है। तो हमारा जो पारिस्थितिक तंत्र है ना उसको टू भागों में बांटा गया, दो भागों में बांटा गया। सबसे पहला होता है प्राकृतिक और दूसरा होता है कृत्रिम। तो प्राकृतिक क्या होता है, जो प्रकृति ने बनाया हुआ है, जैसे कि समुद्र, समुद्र भी एक पारिस्थितिक तंत्र है, जैसे कि वन जो हमारा फॉरेस्ट हो गया वो भी एक पारिस्थितिक तंत्र है, और जैसे कि एग्जाम्पल है मरुस्थल, मरुस्थल देखे हो ना, जो रेगिस्तान जो पाया जाता है, तो ये सब क्या है, नेचुरल ecosystem है जो प्रकृति के द्वारा बना हुआ है। अब आर्टिफिशियल ecosystem क्या होगा? आर्टिफिशियल जैसे कि एक्वेरियम, एक्वेरियम देखे हो ना, छोटा सा कांच रहता है, उसमें पानी रहता है, उसमें आर्टिफिशियली पेड़ पौधे रेती वेती डाले रहते हैं, पत्थर वगैरह, फिर उसमें मछली डाल देते हैं, मछली के लिए खाने के लिए कीड़े मकोड़े डाल देते हैं। तो वो जो ecosystem है वो हम लोग बना रहे हैं, मतलब जो इंसान है वो निर्मित कर रहे हैं, तो वो आर्टिफिशियल ecosystem कहलाता है। समझ में आया आप लोगों को? या फिर या फिर जैसे कि आ, कई लोग मछली पालन करते हैं, मछली पालन के लिए देखना ना, छोटा छोटा पॉन्ड टाइप से बनाए रहते हैं, छोटे छोटे तालाब बनाए रहते हैं, उसमें मछली डाल देते हैं और कुछ कुछ डाल देते हैं कीड़े मकोड़े, तो वो सब आर्टिफिशियल हो गया। तो नेचुरल समझ में आया, जैसे कि नेचुरल समुद्र हो गया, समुद्र तो नेचुरल ही है, तालाब हो गया, तालाब भी नेचुरल है, तो ये सब है इसके टाइप्स। तो अब फाइनली हम लोग देखते हैं कि पारिस्थितिक तंत्र कितने टाइप के होते हैं, कौन कौन से पारिस्थितिक तंत्र है। और आ, सबसे पहला हम लोग देखने वाले हैं जलीय पारिस्थितिक तंत्र, जिसको हम लोग कहते हैं aquatic ecosystem. तो देखो ये जो जलीय पारिस्थितिक तंत्र है ना, उसको कई भागों में बांटा गया है। जैसे कि पहला हो गया समुद्री, समुद्र भी एक प्रकार का जलीय ecosystem है, मतलब aquatic ecosystem है। या फिर हो गया तालाब, अपने आसपास तो कोई ना कोई तालाब देखे होंगे तो वो भी इसी के अंतर्गत ही आता है। या फिर झील, झील नदी भी देखे होंगे तो नदी भी एक प्रकार का क्या है, ecosystem ही है, है ना, उसका भी एक प्रकार का, उसको भी जलीय ecosystem के अंतर्गत रखा गया है। तो ये सारे ecosystem है जो कि मैं नोट्स में अलग से पूरा क्लियरली लिखी हुई हूँ, बट यहाँ पे मैं आप लोगों को केवल एक ही एग्जाम्पल दे करके बता रही हूँ, है ना। तो चलिए समुद्र में हम लोग चलते हैं। अब जो भी मैं आप लोगों को कंपोनेंट बताई हूँ ना, उस पर ध्यान देना, फिर आप लोगों को ये अच्छे समझ में आ जाएगा। अब देखो समुद्र में क्या पाए जाते हैं, समुद्र के अंदर भी तो अंदर भी तो छोटे पेड़ पौधे पाए जाते हैं, एल्गी पाए जाते हैं, फंगस पाए जाते हैं। यहाँ पे देखो जितने भी हरे पेड़ पौधे होते हैं तो ये क्या कहलाता, ये आपका कहलाता है प्रोड्यूसर। मैंने बताया था ना उपभोक्ता। समुद्र के अंदर जितने भी हरे पेड़ पौधे पत्तियां या फिर किसी तालाब के अंदर जितने भी प्रकार के हरे पेड़ पौधे पत्ती पाई जाती है वो क्या कहलाता है आपका उपभोक्ता में सॉरी उत्पादक कहलाता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रोड्यूसर कहते हैं। तो ये जो प्रोड्यूसर होते हैं वो सनलाइट के द्वारा, सूर्य प्रकाश की किरणों का उपयोग करके अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। मतलब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ये हरे पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं। तो समुद्र की बात करो चाहे तालाब की बात करो, जहां की भी बात करो, ये जितने भी हरे पेड़ पौधे, जितने भी आपके एल्गी वगैरह दिखेंगे तो ये क्या कहलाएंगे, आपके उत्पादक कहलाएंगे। क्लियर हुआ? अब देखो क्या होता है, इन उत्पादक को जो छोटे छोटे मछली रहते हैं, छोटे छोटे जीव रहते हैं, वो भोजन के रूप में उपयोग करते हैं।
जी हाँ, समुद्र में जितने भी छोटे छोटे मछलियां होती है, जितने भी छोटे छोटे कीट पतंग होते हैं, कि कीड़े मकोड़े होते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखो मैंने लिखा हुआ है जू प्लैंकटन और Atlantic blue tang, queen conch, ये सब क्या होते हैं, इन छोटे छोटे हरे पत्तियों को खाते हैं समुद्र के अंदर या फिर तालाब के अंदर। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, उपभोक्ता बोलते हैं। उपभोक्ता मतलब क्या होते हैं, जो उत्पादक को खाते हैं या जो उत्पादक को ग्रहण करते हैं उसको उपभोक्ता या फिर कंज्यूमर कहते हैं। लेकिन ये क्या है हमारा प्राथमिक फर्स्ट ऑर्डर कंज्यूमर, मतलब इसको हम लोग प्राथमिक उपभोक्ता कहेंगे। क्यों बोलेंगे प्राथमिक उपभोक्ता? क्योंकि ये सबसे पहले इन हरे पत्तों को खा रहे हैं, इसलिए हम लोग उसको प्राथमिक उपभोक्ता कहेंगे। अब देखो ये जो प्राथमिक उपभोक्ता है ना, उसको भी खाने वाले और बैठे हैं, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो black grouper, bar jar, yellow tail snapper, देखे हो ना छोटे छोटे मछली कीड़े मकोड़ों को बड़े बड़े मछली लोग खाते हैं। तो ये क्या कहलाएंगे आपके, द्वितीयक उपभोक्ता कहलाएंगे। द्वितीयक उपभोक्ता, समझ रहे हो आप लोग? जो प्राथमिक उपभोक्ता को जो ग्रहण कर रहे हैं उसको द्वितीयक उपभोक्ता बोलेंगे। अब देखो ये जो बड़े बड़े मछली है उसको कौन खाता है, जो शार्क है। समुद्र में देखे ना जो शार्क है या फिर जो वेल मछली जिसको हम लोग कहते हैं, वो जो वेल मछली होता है वो बड़े बड़े मछलियों को क्या करते हैं, खा जाते हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, तृतीयक उपभोक्ता या फिर टर्शरी कंज्यूमर। आ रहा है समझ में? आ रहा है ना समझ में? हरे पेड़ पौधे क्या हुआ, उत्पादक हुआ, उत्पादक को जो खा रहा है प्राथमिक उपभोक्ता, प्राथमिक उपभोक्ता को जो ग्रहण कर रहे हैं द्वितीयक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता को जो खा रहे हैं वो तृतीयक उपभोक्ता कहलाता है। अब क्या होगा, अगर मान लो ये वेल मछली एक्सपायर हो जाता है, अगर ये वेल मछली मर जाते हैं तो क्या होता है, समुद्र के तट में मतलब समुद्र के अंदर नीचे गहराई में चले जाते हैं और समुद्र के अंदर भी क्या होते हैं, छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि इनके शरीर को सड़ाने गलाने का काम करते हैं। वो क्या कहलाते हैं, अपघटक कहलाते हैं। अपघटक मतलब डिकम्पोजर। वो क्या करते हैं, जो बड़ी बड़ी वेल मछलियां होती है ना उनके बॉडी को गलाने सड़ाने गलाने का काम करते हैं। आया समझ में? अब जैसे उनका बॉडी सड़ गल जाता है तो उनका जो बॉडी जो सड़ा गला रहता है वो सॉल्ट में या फिर खनिज लवण में परिवर्तित हो जाते हैं और उसका उपयोग फिर से कौन करता है, ये हरे पेड़ पौधे करते हैं। क्यों? अपने लिए खाना बनाने के लिए। तो देख रहे हो यहाँ पे जो ecosystem है, चाहते या ना चाहते हुए भी सभी क्या है, एक दूसरे पर पूरा डिपेंड है। ये साइकिल ऐसा चलते रहता है, ठीक है। तो ये आपका क्या कहलाता है गाइस, जलीय पारिस्थितिक तंत्र। क्लियर हुआ आपको? अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारा forest ecosystem, जिसको हम लोग कहते हैं वन पारिस्थितिक तंत्र। ध्यान देना गाइस आप लोग कि एग्जाम में कोई भी आ सकता है, जरूरी नहीं है कि एक ही आपको पूछा जाए, है ना।
हो सकता है दो भी पूछ सकते हैं। तो पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं, किसी एक पारिस्थितिक तंत्र को उदाहरण देकर के चित्र सहित समझाइए। तो आप लोगों को लिखना है। अगर आप लोग ये टॉपिक अच्छे से समझ रहे हो ना, आपको बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना, पूरा समझ में आ जाएगा। अब फॉरेस्ट, जंगल में देखो, चलो हम जंगल में चलते हैं। जंगल में क्या पाए जाते हैं? पेड़ पौधे पाए जाते हैं। तो जो पेड़ पौधे हुए होते हैं वो क्या कहलाते हैं? प्रोड्यूसर कहलाते हैं, उत्पादक कहलाते हैं, क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषण का उपयोग करके अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। अब देखो जंगल में, जंगल जो होता है उसमें इन पेड़ पौधों को कौन खाता है? जितने भी टिड्डे वगैरह होते हैं, ग्रास हॉपर, ये ग्रास हॉपर क्या हो गया आपका? प्राइमरी कंज्यूमर हो गया, मतलब प्राथमिक उपभोक्ता हो गया। अब इन घास, ये जो आपका कीड़े मकोड़े उसको कौन खाता है? पक्षी खाते हैं। तो पक्षी क्या हो गया? सेकेंडरी कंज्यूमर हो गया, मतलब द्वितीयक उपभोक्ता हो गया। अब इन पक्षियों को कौन खाते हैं? सांप खाते हैं, या फिर बिल्ली वगैरह हो गया, चमगादड़ वगैरह, चमगादड़ नहीं, जो भी गिद्ध वगैरह हो गया, बाज वगैरह हो गया, वो क्या खाते हैं? इन पक्षियों को खाते हैं। तो जैसे कि ये सांप है, इसको हम लोग क्या कहेंगे? तृतीयक उपभोक्ता कहेंगे, स्नैक को। सांप को कौन खाता है? और उल्लू खाते हैं, या फिर जो चील बाज होते हैं। तो ऐसा होते जाता है ना, ये क्या एपेक्स प्रेडिटर। तो इस प्रकार ये जो हमारा फॉरेस्ट का ecosystem है वो चलता है। तो दोनों में अंतर समझ में आया। जो जल वाला था वो पानी के अंदर था, पूरा पानी के अंदर हमारा ecosystem था। ये जो वन वाला है वो फॉरेस्ट के अंदर है। अब देखो जैसे ये सांप है फिर उल्लू बाज जो भी है, जब वो एक्सपायर हो जाते हैं तो उनका बॉडी क्या हो जाता है? डिकम्पोज हो जाता है, अपघटन हो जाता है, मतलब सड़ गल जाता है। और सड़ने गलने के बाद जो भी ये सड़ने गलने के बाद इनका जो भी खनिज लवण में बनते हैं, और ये खनिज लवण का उपयोग हरे पौधे फिर से करते हैं अपने भोजन बनाने के लिए। तो देखा जाए तो ये जो साइकिल है ना वो चलते रहता है, फूड चेन भी कहते हैं इसको, ये साइकिल चलते रहता है। तो ऐसा नहीं है कि सारे जीव जंतु पेड़ पौधे पर ही निर्भर है। जो पेड़ पौधे हैं ना हमारे नेचर में, वो भी हम पर क्या है, डिपेंड है। आया समझ में? ठीक है गाइस। तो देखो यहाँ पे तो मैं एक एग्जांपल दी हूँ, अगर आपके एग्जाम में आता है तो आप बहुत सारे एग्जांपल दे सकते हो। जैसे कि जो पेड़ पौधे होते हैं उसको हिरण खाते हैं, हिरण को कौन खाता है? जो चीता वगैरह खाता है। चीता वगैरह के बच्चों को कौन खाता है? चमगादड़ खाता है। चमगादड़ जब एक्सपायर होते हैं तो वो उनका अपघटन हो जाता है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल आप लोग फॉरेस्ट का लिख सकते हो, ठीक है। अब चलिए थर्ड नंबर का आपका ecosystem है चारागाह, ग्रासलैंड ecosystem. तो चारागाह मतलब क्या हो गया, जैसे कि आप लोग देखना, अगर आप गांव में जाओगे, गांव में रहोगे तो देखना जो आ, कि खेत जो किसान है तो होते हैं ना, वो अपने जो भी जीव जंतु जैसे कि गाय बैल भैंस है उनको चारागाह के लिए भेज देते हैं। मतलब आसपास का जो भी मैदान जहां पर घास फूस होते हैं वहां पे खाने के लिए भेज देते हैं, चराने के लिए भेज देते हैं। बस उसी चारागाह के ecosystem की हम लोग बात करेंगे। अब देखो जैसे मान लो यहाँ पे जैसे चारागाह है तो जो भी जेबरा हो गया या फिर जो भी गाय बैल हो गया वो क्या खाते हैं, घास खाते हैं। तो घास क्या होता है आपका, घास फूस क्या हो गया आपका, आ, उत्पादक हो गया, प्रोड्यूसर हो गया। अब ये जो बैल वैल है या फिर जेबरा वगैरह, हिरण वगैरह है, वो क्या हो गया, कंज्यूमर हो गया, प्राथमिक कंज्यूमर। अब इन जो गाय बैल है, जेबरा को कौन खाता है, चीता खाता है या फिर हाइना वगैरह खाता है। और जब ये चीता एक्सपायर हो जाते हैं तो उनका बॉडी डिकम्पोज हो जाता है। तो ये भी एक प्रकार का फॉरेस्ट टाइप से ही है, बट इसका भी मैं अलग से नोट्स बना दी हूँ जो मैं लास्ट में आप लोगों को दे दूंगी, ठीक है। चारागाह पारिस्थितिक तंत्र था ये। अब चलिए आगे और देखते हैं डिजर्ट इकोसिस्टम। तो डिजर्ट मतलब क्या समझते हो आप लोग, मरुस्थल। मरुस्थल देखे भी होंगे, रेगिस्तान में, रेगिस्तान में पाया जाता है ना मरुस्थल। तो उसका भी क्या होता है, अलग अपना इकोसिस्टम होता है, क्योंकि मरुस्थल में देखो थोड़ा दूसरे टाइप के जीव जंतु पाए जाते हैं। तो सबसे पहले वहां पे देखो एकदम घने पेड़ पौधे तो पाए नहीं जाते, वहां पर कैक्टस पाए जाते हैं, कांटेदार जो कैक्टस होते हैं ना पाए जाते हैं, जिसको हम लोग प्रोड्यूसर कहते हैं, उत्पादक कहते हैं। वो भी हरे, वो भी सनलाइट का यूज करके क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। अब इन कैक्टस को कौन खाता है, चूहे खाते हैं। रेगिस्तान के चूहे सुने हो ना, चूहे क्या करते हैं, इन कैक्टस को खाते हैं। तो चूहे क्या हो गए, प्राथमिक उपभोक्ता, प्राइमरी कंज्यूमर। अब चूहों को कौन खाता है, जो भी बिच्छू है, बड़े बड़े केकड़े वगैरह जो भी है, वो इन छोटे छोटे चूहों को खाते हैं, तो वो क्या हो गया, सेकेंडरी कंज्यूमर कहलाएंगे, है ना। अब इन सांप बिच्छू को कौन खाता है, सांप, ये जो बिच्छू केकड़ा वगैरह है उसको कौन खाता है, सांप खाता है। तो इस प्रकार जो डिजर्ट इकोसिस्टम होता है वो चलता है। तो ये डायग्राम आप लोग बना सकते हो, ठीक है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी। अब जब कल के दिन में ये सांप एक्सपायर हो जाएंगे तो इनका डिकम्पोज हो जाएगा, डिकम्पोज हो जाने के बाद फिर से कैक्टस क्या करेंगे, इनके खनिज लवणों का उपयोग करेंगे, ठीक है। अब चलिए लास्ट देख लीजिए टुंड्रा इकोसिस्टम। टुंड्रा मतलब क्या होता है, जो अंटार्कटिक महासागर सुने हो, जहां पे केवल बर्फ ही बर्फ, जहां पे पेंगुइन पाया जाता है, या फिर जो सफेद भालू होते हैं ना, पूरे बर्फीले जगह में पाया जाता है। वहां पे इंसान नहीं रहते क्योंकि वहां इतना ठंड रहता है कि वहां पे केवल कुछ ही विशेष प्रकार के जीव जंतु वहां पर पाए जाते हैं। तो अंटार्कटिका की बात करें टुंड्रा इकोसिस्टम, तो वहां पर भी अपना क्या होता है, एक अलग इकोसिस्टम होता है। तो चलिए देखते हैं। ग्रास, यहाँ पे देखिए वहां पे बहुत प्रकार के क्या पाए जाते हैं, ग्रीन ग्रास वगैरह पाए जाते हैं। तो ये सब क्या हो गया आपके प्रोड्यूसर हो गए, है ना। अब इन छोटे छोटे घासों को एक अलग अलग प्रकार के जो भी जीव जंतु होते हैं, जैसे कि आ, चूहे वगैरह हो गए, रैबिट वगैरह हो गए, ये सारे क्या करते हैं, इन प्रोड्यूसर का क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो ये प्राइमरी कंज्यूमर कहलाते हैं ना। अब इन छोटे छोटे जो भी जीव जंतु हैं उनको कौन खाते हैं, जो भी थोड़ा सा बड़े जीव जंतु है, इन बड़े जीव जंतु को थोड़े से और जैसे कि भालू वगैरह हो गए वो खाते हैं। तो ऐसा क्या है, प्राइमरी, द्वितीयक, तृतीयक उपभोक्ता यहाँ पर भी हमें देखने को मिल सकता है। और जब ये भालू एक्सपायर वगैरह होता है तो इनका बॉडी क्या हो जाता है, डिकम्पोज हो जाता है। और अगेन डिकम्पोज बॉडी का यूज ये ग्रीन जो भी घास वगैरह है वो खाते हैं। तो जो भी है ना गाइस, इसका नोट्स का आप लोग क्या कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत ही इजी टॉपिक है।
और देखो काफी सारे स्टूडेंट मुझे मैसेज किए थे कि जो नोट्स है वो हमको क्लियरली दिखाई नहीं देता है। तो गाइस अगर आप लोग अपना वीडियो की क्वालिटी थोड़ी बढ़ाओगे ना, थोड़ी वीडियो की क्वालिटी को अच्छा करके देखोगे तो जो भी मैं नोट्स दे रही हूँ ना वो आप लोगों को क्लियरली दिखाई देगा। और गाइस नोट्स को केवल आपको स्क्रीनशॉट लेकर के अपने मोबाइल में सजाना नहीं है, उसको लिखना भी है, नोट्स भी बनाना है। नोट्स बनाए रहोगे तो हमेशा आपके काम आएगा, एग्जाम टाइम में आपको हेल्प मिलेगा। बहुत ही ईजी तरीके से नोट्स को क्या किया गया है, प्रिपेयर किया गया है, ठीक है। गाइस आप लोगों को समझ, I hope you guys आज का वीडियो भी आप लोगों को समझ आया होगा। अगर आज का वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। So thank you so much guys for watching. हम लोग जल्द ही लेक्चर नंबर थ्री लेकर के आएंगे। सारे वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Once again thank you so much.